हेलो गाइस, तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि यूपीएससी का course kitne saal ka hota hai और 12th ke baad DM banne ke liye kon kon sa exam देना होता है, यानी कि डीएम से रिलेटेड सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएंगी। तो बने रहिए हमारे इस YouTube channel SS Topper study में। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो गाइज मैं आप लोगों को बता दूं, यूपीएससी का जो course होता है वो दो से तीन साल तक का होता है। और आप अगर डीएम बनना चाहते हैं यानी ias बनना चाहते हैं तो आपको यूपीएससी का एग्ज़ाम देना होगा, जिसका तीन चरणों में पूरा होता है। पहला चरण लिखित होता है, दूसरा चरण भी लिखित होता है, तीसरा चरण जो होता है वो मौखिक होता है, जिसे इंटरव्यू कहा जाता है, जो सबसे कठिन माना जाता है। उसके बाद 12th ke baad upsc का एग्ज़ाम आप कैसे देंगे यानी ias kaise banenge, तो चलिए आगे मैं बताता हूँ कि 12th सबसे पहले आपको पास करना है, किसी भी सब्जेक्ट से पास करना, मतलब यानी किसी भी स्ट्रीम से पास कर सकते हैं 12th, आर्ट्स, कॉमर्स या साइंस। उसके बाद आपको ग्रेजुएशन करना होगा। ग्रेजुएशन करने के बाद आपको यूपीएससी का एग्ज़ाम देना होगा। यूपीएससी में अगर आप अच्छे मार्क्स से, मतलब अच्छे मार्क्स से पास हो गए तो आप डीएम बन सकते हैं। अगर आपका थोड़ा कम मार्क्स भी आया तो आप आईपीएस बन सकते हैं। आईपीएस में क्या होता है और डीएम में क्या होता है कि आईपीएस जो होता है वो डीएम से थोड़ा निचला पद होता है, और आईपीएस की ये जो मतलब ट्रेनिंग जो होती है वो थोड़ी हार्ड होती है। आईपीएस ऑफिसर को वर्दी पहनना पड़ता है। उसके बाद IAS officer को वर्दी पहनना नहीं पड़ना पड़ता है, मतलब वो कोई भी ड्रेस पहन सकता है, उसकी मर्जी है। और आईपीएस ऑफिसर को गवर्नमेंट की तरफ से एक घर दिया जाता है, उसके बाद उसे गाड़ी भी दी जाती है। और IAS officer को भी गवर्नमेंट की तरफ से काफ़ी अच्छी सैलरी और घर भी दिया जाता है, उसके बाद उसे भी गाड़ी दी जाती है, काफ़ी सिक्योरिटी दिया जाता है। ias बनने का ये फ़ायदा भी है कि IAS officer को कोई हमेशा के लिए नौकरी से नहीं निकाल सकता, यानी जॉब से नहीं निकाल सकता है। कुछ समय के लिए निकाल सकता है, लेकिन हमेशा के लिए नहीं निकाल सकता है। वो एक बहुत बड़ा पद होता है। आईपीएस यानी ias का मतलब हुआ डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, यानी एक जिला का मालिक होता है। और गाइज अगले वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ias बनने के लिए कौन सा स्ट्रीम सबसे बेस्ट है और मतलब कौन सा स्ट्रीम लेना होगा आपको, जिससे आप ias का एग्ज़ाम आसानी से यानी डिफ़िकल्ट नहीं होगा आपको देने में। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए बाय। अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस चैनल पे हम इसी तरह की नॉलेज वाली वीडियो लाते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो पे।